हाव रूफीक्स वान प्लस सेवेंटी प्रो वेटिंग प्रावलेम सॉल्फ के से करें नमस्कार दोस्तो तो अगर अब सभी का तिकराच यूट चैनल पर तो दोस्तों अगर आपने कॉल वेटिंग सेट कर रखाएं लेकिन फिर भी अगर आपका कॉल वेटिंग काम नहीं कर तो कैसे आप इस प्रावलेम को सॉल्फ कर सकते आज के इस वीडियो पर मैं आपको यही सॉलुशन बताने वाला तो वीडियो को आं तक देखे जो भी सॉलुशन है उसको फोलो करें इससे दोस्तों आपका प्रावलेम डेफिनेटली फिक्स हो जाएगा तो यहां पर दोस् करने की कोशिश कर रहें तो जो कि होने के बाद आपको काम भी आ सकते हैं ठीक है तो यह दोस्तों एक कॉल वेटिंग का फ्यूचर है और कॉल वेटिंग इस तरह की सही काम करते नोटिफाइग कर देथे आपको अगर दूसरे कॉल आ रहा है ठीक है अगर आपको किसी के प्राइटिंग भी बताऊंगा और सॉलुशन भी बताऊंगा तो वीडियो शुरू करते हैं और शुरू करने से पहले दोस्तों जाके चैनल को सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकुन को क्लिक करें और अगर आप ऑनलाइन पैसा कमाना चाहते तो वीडियो डिस्क्रिप् कि फॉन सर्वेस सेर्ज करना है क्योंकि दूस्तों फॉन सर्वेस यही पर आपका शीटिंग क्लेट्न का तो इसको आप सर्द करके अपडेट अपडेट कर देना आपको phone service मिल जाएगा और उसके बाद दोस्तों आपको storage in cache पर जाना है clear storage पर क्लिक करके ok कर देना है और उसके पर बेक करना है and permission पर जाके make sure to enable all the permissions ठीक है सारे के सारे permissions आपको enable करना है उसके बाद आपको बेक करना है mobile को safe mode पर reboot कर देना है उसके लिए आपको power button को press and hold करके रखना है power off के button को 2 seconds क्लिक करके रखना है और ok कर देना है उसके बाद दोस्तों आपका जो problem है solve हो चुका होगा ठीक है तो यह कुछ solutions जो कि दोस्तों मैंने आपको बता दिया है उसको follow करके आप call waiting problem solve कर सकते हैं जाए सेटिंग करते कॉल सेटिंग पर जाए ठीडोस में क्लिक करके calling accounts more futures और यह है caller ID and call waiting और उसके बाद जाके यहां से आप call waiting इनेबल कर सकते हैं अगर इनेबल है तो disable करके इनेबल करें ठीक है यह करने के बाद दुबारा से चेक करके देखिए problem solve हो चुका होगा अगर problem solve हो जाता है तो ठीक है अगर नहीं हो रहा है तो सेटिंग पर जाए स्क्रोल डाउन करें सिस्टेम पर क्लिक करें और उसके बाद आपको मिलेगा software update तो दोस्तों मैं आपको सब्सक्राइब करूंगा कि आप software को अपडेट करें software जैसे आपडेट होगा आपका problem solve हो जागा ठीक है by any chance मान ले सारे के सारे solutions follow करके देखा काफी दिन हो गया है पर क्लिक करें factory data reset पर क्लिक करके mobile को factory data reset कर देना है जैसी दोस्तों आप factory data reset करोगे आपका problem solve हो जाएगा तो इस तरीके से call waiting problem आप solve कर सकते हैं उमीद करते हैं दोस्तों आपको यह वीडियो पसंद आओगा थैंक्स ओर वाचिंग